Japanese language को पढ़ते समय हमें अपना करियर किस तरह से बनाना है, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में सिखाया था। आज हम इस वीडियो में उसका थोड़ा सा एक एडवांस्ड वर्जन सीखेंगे, जिसका अगर हम थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड बताऊं तो वो ये है कि Japanese language को पढ़ते पढ़ते अगर आपके पास टाइम है या फिर अगर आप पैरेलली जो मेन स्ट्रीम स्टडी के बारे में पूछना चाहते हैं, जैसे कि काफ़ी स्टूडेंट्स हमसे क्वेश्चन भी पूछते हैं कि मैं Japanese language के साथ और क्या करूं स्पेसिफिकली जॉब के लिए, अपने एडवांस्ड करियर के लिए, तो पहले हम उनको ये बताते हैं कि Japanese language ही अपने आप में काफ़ी है। फॉर एग्जांपल इंडिया में दिल्ली एनसीआर में, हैदराबाद, चेन्नई, बेंगलोर, पुणे, मुंबई, इन सब में अगर आप एक Japanese एमएनसी में एक बहुत अच्छी जॉब लेना चाहते हैं तो Japanese language ही काफ़ी है ऑब्वियसली ग्रेजुएशन के साथ। लेकिन अगर आपकी और भी ज़्यादा यंग एज है और आप चाहते हैं कि जैसे एक स्पेसिफिकली करियर पाथ जो कि Japanese से कंबाइन हो सके फ्यूचर में Japan में जॉब के लिए या फिर ओवरसीज़ यूएस या यूरोप में जॉब के लिए, तो उसके लिए अगर मैं कहूँ कि रिकमेंडेड कोर्स सबसे पहले इंजीनियरिंग का आता है। इंजीनियरिंग में अलग अलग फील्ड्स होती हैं, जैसे कि IT engineering होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग होता है। तो IT और इलेक्ट्रॉनिक्स की, जैसे कि आपको पहले से ही पता है कि Japanese language sorry Japanese economy जो है वो मेनली IT और इलेक्ट्रॉनिक्स में उसने बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से डेवलपमेंट की हुई है। ज़्यादातर Japanese एमएनसीज भी इसी एरिया को सेंटर मान के अपना बिजनेस करती हैं। तो इसी एरिया से रिलेटेड अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है या फिर एक्सपर्टीज़ है, अगर आपके पास ग्रेजुएशन है, तो बहुत बहुत अच्छी तरह आप इसको कंबाइन कर सकते हैं Japan में भी या इंडिया में भी। ऑब्वियसली इंडिया से स्टार्ट करके फिर Japan की तरफ आप अपना टारगेट बना सकते हैं जॉब्स का। तो सबसे पहले अगर हम बात करें IT engineering की, तो IT engineering में भी अलग अलग फील्ड्स होते हैं, जैसे नेटवर्किंग इंजीनियरिंग होता है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग होता है। तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग और नेटवर्किंग इंजीनियरिंग में ज़्यादातर नेटवर्किंग का स्कोप है, लेकिन क्योंकि नेटवर्किंग एक बहुत ऐसी आ, आसान फील्ड नहीं है, दूसरी बात के शॉर्ट टर्म फील्ड नहीं है जिसको आप इजीली करके साथ के साथ Japanese language भी करके जल्दी से ही दो या तीन साल में ही करियर बना के Japan पहुंच जाए, इसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो पहले अगर आप एक चीज़ पर फोकस करते हैं, जैसे अगर आप बेसिकली इंजीनियरिंग फील्ड से हैं तो आप Japanese language में जाके, या फिर अगर आपने पहले Japanese सीखी हुई है तो आप अब इंजीनियरिंग फील्ड में अपने आप को डाल सकते हैं, अगर आपके पास टाइम है, एनर्जी है और अभी आप वेट कर सकते हैं बहुत अच्छे करियर में ही सीधा अपने आप को ज्वाइन कराने के लिए। मैं बात कर रहा हूँ बाइलिंगुअल इंजीनियर्स की। प्रोग्रामिंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है जिसमें पहले हम जैसे for example basic front end programming की बात करें तो जावास्क्रिप्ट, रिएक्ट, रिडक्स, रेडिस वगैरह इन सबसे शुरू करते हैं, और फिर बाद में अगर हमारे पास एक्सपीरियंस आ जाए दो या तीन साल का तो फिर हम अपने आप को ये कह सकते हैं कि अब हम बाइलिंगुअल इंजीनियर बन गए हैं, बशर्ते हमारा N3 level कम से कम कंप्लीट कम से कम कंप्लीट हो, जिसके रोड मैप के बारे में भी मैं आपको पिछले videos में काफ़ी बार बता चुका हूँ कि अगर आप अपने आप को छः छः महीने का टाइम देते हैं तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। डेली अगर आप दो घंटा या डेढ़ घंटा Japanese language को देते हैं तो आप अपने आप को टारगेट दे सकते हैं कि एक साल या डेढ़ साल में मैं N3 level तक अपने आप को पहुंचा सकता हूं और बड़े आराम से, बड़े आराम से तो नहीं लेकिन मेहनत करके, इतना भी मतलब मुश्किल नहीं है, मीडियम लेवल मैं कहूँगा कि मुश्किल है Japanese language और आ, दूसरी IT engineering को साथ साथ रख के अपने करियर को बनाना और एक बहुत अच्छी जॉब लेना। आपको वर्थ लगेगा अगर आप उस जॉब में आगे जाके हाई पेइंग सैलरीज पे अच्छी अच्छी पोजीशंस पर पहुंच के अपने आप को और ज़्यादा एक्सपर्ट एक्सपर्ट बना लेते हैं, क्योंकि Japanese language ऑब्वियसली काम करते करते और अच्छी हो जाती है। सिमिलरली दूसरे जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने इंजीनियरिंग करके जॉब ज्वाइन करिए तो एक्सपीरियंस से आपको बहुत अच्छी नॉलेज और बहुत अच्छी एक्सपर्टीज़ मिलती है, जिससे आप अगली कंपनीज़ में अपने सीवी को और अच्छा स्ट्रॉन्ग करके अप्लाई कर सकते हैं। <clears throat> तो ये बात थी IT engineering की। अब बात करते हैं मैकेनिक सॉरी इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की। तो इसमें भी अगर आप <clears throat> मैं कहूँगा कि सर्च करना शुरू करिए। सबसे पहले अगर आप इंटरनेट से सर्च करके ये पता लगा सकते हैं कि कौन सी एरियाज़ में ज़्यादातर डिमांड कही गई करी गई है। जैसे कि मैंने पिछले videos में बताया है, जैसे Upwork dot com, Indeed dot com, इन सब पे आप सर्च कर सकते हैं कि Japanese language और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के कॉम्बिनेशन से किस तरह का प्रोफाइल मांगा जाता है। तो जैसे ऑटो कैड वगैरह, इन सबको आप स्टडी करके अपने पाथ को आप डिसाइड कर सकते हैं कि मुझे इस फील्ड में जाके इस स्टडी को पूरा करना है। और इसमें एक बहुत अच्छी बात है, एक बहुत मोटिवेशनल मैं आपको बात कहना चाहूँगा कि हमेशा ऐसा नहीं होता कि प्रॉपरली वो डिग्री ही हो तभी आपको ज्वाइन करने दिया जाएगा। जैसे Japanese language में एक एक्स्ट्रा करिकुलर एक सर्टिफिकेट, फॉर एग्जांपल JLPT की बात करें तो JLPT ही सबसे बड़ी डिग्री है। तो इसी तरह से इन कोर्सेज में भी इन डिग्रीज़ की बजाय अगर आप एक्सपर्टीज़ का सर्टिफिकेट लेके उसको Japanese language के साथ कंबाइन करके अप्लाई करते हैं, क्योंकि ये पहले ही डिमांड बहुत ज़्यादा है और सप्लाई बहुत ही कम है, बहुत ही बहुत ही कम है, इसलिए आपकी जो वैल्यू है, जो प्रोबेबिलिटी है हायर होने की, वो और भी बढ़ जाती है। ठीक है, अब बात करते हैं इंजीनियरिंग से हट के अगर हम बात करें एमबीए या सिंपल मार्केटिंग मैनेजमेंट सेल्स की बात करें तो इसमें पढ़ाई से ज़्यादा, पढ़ाई भी इंपॉर्टेंट है, मतलब सर्टिफिकेट भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इससे ज़्यादा आपका एक्सपीरियंस काम आता है। तो इसके इस फील्ड में अगर आप जाना चाहते हो तो मैं ये कहूँगा कि आप सिर्फ Japanese करके अपने प्रोफाइल को ऐसा बनाएं कि मैंने तीन साल या चार साल लगभग एग्जैक्टली सेल्स का काम करा है, सेल्स में मैंने इस इस टारगेट को इतने इतने टाइम में अचीव करा है। ये सब आपको अपने सीवी के अंदर लिखना पड़ेगा और उसके ऑब्वियसली सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स भी अरेंज करने पड़ेंगे। तो ये बात थी सेल्स की, मार्केटिंग की। सेल्स मार्केटिंग में एक फ़ायदा भी है कि आपकी Japanese language को इन्हेंस होने का जितना मौका मिलता है उतने ही आपके ना इंटरपर्सनल स्किल्स को, क्लाइंट हैंडलिंग स्किल्स को इम्प्रूव करने का मौका मिलता है, जो कि आप इंटरव्यू और उसके बाद होने वाले वर्क में परफॉर्म करके दिखा सकते हैं, अपने आप को दोबारा प्रूव कर सकते हैं। दूसरी बात, इसमें सैलरीज भी बहुत तेज़ी से हाइक होने का चांस रहता है। जॉब हॉपिंग जो कि मतलब Japanese फील्ड में इतना रिकमेंडेड नहीं किया जाता, फिर भी इसमें माना जाता है कि एक कंपनी को सेल्स के पर्सन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए जॉब हॉपिंग भी थोड़ी थोड़ी एक्सेप्टेबल होती है अगर आप कंपनी को ये शो कर पाएँ कि मैं सेल्स जनरेट करके कंपनी को प्रॉफिट पहुंचा सकता हूँ। सिमिलरली Japan में भी बहुत सारे जॉब प्रोफाइल्स अगर आप सर्च करने बैठे तो आप बहुत सारे जॉब प्रोफाइल्स ऐसे निकाल लेंगे जिसमें सेल्स एंड मैनेजमेंट की बहुत बहुत रिक्वायरमेंट है, बशर्ते इसमें बस आपकी स्पोकन Japanese अच्छी होनी चाहिए। इसमें क्योंकि क्लाइंट से इंटरेक्शन काफ़ी है, इंजीनियरिंग से थोड़ा सा डिफरेंट सिनेरियो की वजह से क्लाइंट से इंटरेक्शन में आपको written Japanese, mails exchange, verbal communication, group communication, ये सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और ये चीज़ें इंटरव्यू के अंदर भी मांगी जाती हैं, इंटरव्यू के अंदर भी टेस्ट की जाती हैं, जिससे आप जिसको पॉलिश करके आप इंटरव्यूअर को इम्प्रेस कर सकते हैं और अपनी जॉब को ज्वाइन कर सकते हैं। जॉब ज्वाइन करने के बाद उस स्किल को और अच्छा एनहेंस कर सकते हैं और एनहेंस करने के बाद फिर आप फ्री हैं कहीं पर भी किसी भी एरिया में अच्छी सैलरी लेने के लिए, दूसरी जॉब ज्वाइन करने के लिए। ठीक है, तो फिलहाल इन दो ही चीज़ों पर फोकस करिए। और Japanese language के लिए फिर से मैं कहूँगी nihongomax डॉट कॉम जो हमने बनाई है वो आपके सभी इन चीज़ों को सपोर्ट करने के लिए आपको इधर उधर अलग अलग जगहों पर भागना ना पड़े, अलग अलग कोर्सेज को इकट्ठा ना करना पड़े, अलग अलग चीज़ें ना चेक करनी पड़े, स्केल्स ना बनाने पड़े, डेडलाइंस ना बनानी पड़े, <clears throat> इसलिए स्टेप बाय स्टेप डिवाइड करके पढ़ाई को वहाँ पर दिया हुआ है। आज ही जाके ज़रूर चेक करिए Nihongomax dot com. Thank you so much.